मुकेश जी पहले अपने बारे में कुछ बताईए आप क्या काम करते हैं सरकार की किस वह जना का आपको लाब मिला है कितना पैसा मिला आपको साड़े चार लाग सर और उसका अभी कैतना का लोगों को काम देते हैं आप तो आप नोकरी मांगने वाले के बजाए नोकरी देने वाले बन गए प्रणा प्रणा मुकेश जी कि आपको लगता था की इतनी आसानी से आपको बैंक से लोन मिल जाएगा और आप अपना पैर पे खड़े हो जाएंगे और आप इस प्रकार से काम आगे बढ़ाएंगे जाख अभी विचार आया था नहीं सर्व एक्चिली अमने आसे कर दो तीन बार तो हमको लोन नहीं मिला था फिर आपका जो प्रणामंती योजना से आपको पता लगा कि आप चोटे-मोटे बिजनस वाले को लोन दे रहे हैं तो आपको आप अपना कारोबार यूपियाई से करते हैं कि कैस से लेते देते हैं नहीं तो आप धिरे-धिरे करके 100% यूपियाई पर जा सकते हैं क्योंकि आप तो गाउं के लोग वे यूपियाई उपियोग करते हैं अब करने से आपको फायदा यह है कि बैंक से भविश में बड़ा लोन लेना है तो रेकॉर्ड आपको बहुत काम आता है कि आप देश की युवा शक्ति का प्रतिक है आपने साबित कर दिया है कि भारत का युवा अगर मेहनत करना तै कर ले तो कैसे नहीं दुनिया खड़ी कर देता है और वो ना सिर्फ रोजगार की इच्छा करता है बलकि वह दो चार और लोगों को रोजगार देता भी है हमारी सरकार आपके जैसे युवा साथियों की मदद करने के लिए हर संभव प्रयास कर रही हैं